हेलो माय लवली बेकर्स, तो आज के इस वीडियो में नूर के आर इलेवन जो कि एक बड़े साइज़ का रोज़ पेटल वाला नोज़ल होता है, साथ ही पेपर कप की एक स्मार्ट सी ट्रिक को यूज़ करके मैं आपके लिए एक बहुत ही प्यारे से कलर कॉम्बिनेशन में डिफरेंट से फ्लावर वाली cake की decoration शेयर कर रही हूँ। तो यहाँ पर cake स्पॉन्ज मैंने बना करके रेडी किया हुआ है और पिंक कलर की क्रीम से मैंने cake की फ्रॉस्टिंग भी कर ली है। अब यहाँ पर मैंने लिया है नूर का ये आर इलेवन नोज़ल, ये काफ़ी बड़े साइज़ का नोज़ल होता है। अब इसको पाइपिंग बैग में फिट करके हम ग्लास में इस तरीके से सेट करेंगे क्योंकि हमें इसमें डबल शेड की क्रीम को फिल करना है। ध्यान रखिएगा जो नोज़ल का पतला वाला एंड है वो आपके आगे की तरफ रहे। अब क्योंकि हम फ्लावर की टिप्स पर एक बहुत ही प्यारी सी अलग शेड चाह रहे हैं तो यहाँ पर मैंने देखिए ब्लू कलर लिया है, जेल कलर, और जो टूथपिक आती है बड़ी वाली उससे मैं नोज़ल के पतले वाले एंड से निशान बनाते हुए पाइपिंग बैग में लगाऊंगी। ये देखिए, ध्यान रखिएगा कलर आपका इधर उधर स्मज ना हो, बस जो नोज़ल का पतला वाला एंड है वहाँ से लेकर इस तरीके से जेल कलर की एक लाइन बना देंगे। ध्यान रखिएगा कलर आपका ज़्यादा स्मज ना हो। और अब इसके अंदर मैं वाइट कलर की सिंपल सी क्रीम भर रही हूँ, आप यहाँ पर कोई भी लाइट शेड की क्रीम भर सकते हैं। और बस धीरे से पाइपिंग बैग को इस तरीके से आप क्लोज कर लीजिएगा, बिल्कुल भी आपको यहाँ पर इसे हिलाना नहीं है। और बस आपका देखिए डुअल शेड का फ्लावर जो है इससे बहुत ही सुंदर तरीके से रेडी होगा। ये देखिए, आप चाहें तो ब्लू कलर की क्रीम को भी नोजल के इस एंड पे लगा सकते हैं, बट इस तरीके से बहुत ही प्यारा सा एक इफेक्ट आएगा। और लीजिए फ्रेंड्स, यहाँ पर cake स्पॉन्ज बना करके मैंने स्ट्रॉबेरी फ्लेवर डाल करके इसकी आइसिंग फ्रॉस्टिंग कर ली है और ब्रश की मदद से पैटर्न भी बना लिया है। इसकी रेसिपी आप डिटेल में मेरे चैनल पर देख सकते हैं। और अब जो ये मार्केट में चाय और पानी पीने वाले यूज़ एंड थ्रो वाले पेपर कप्स आते हैं वो हम लेंगे और इसकी बैक साइड में पहले तो हम एक ट्रायंगल सा पार्ट बनाएंगे, थोड़ा सा क्रीम को स्मच कर देंगे ताकि फ्लावर को उठाने में ईजी हो। और बस इस तरीके से नोज़ल को पकड़ेंगे कि उसका मोटा वाला एंड तो अंदर की तरफ हो और पतला वाला एंड जहाँ पर कलर हमने लगाया है वो बाहर की तरफ। और बस पेपर कप को रोटेट करते हुए हम ये सुंदर सा फ्लावर बना लेंगे। और इसे cake पर रखने के लिए आप सीजर की मदद ले सकते हैं। आप चाहें तो फ्रेंड्स ये फ्लावर डायरेक्ट भी cake पर बना सकते हैं, अभी एंड में मैं वो भी आपको दिखाऊंगी। और टूथपिक की मदद से देखिए मैं इस फ्लावर को cake की एक साइड में प्लेस कर रही हूँ। चलिए एक बार और इसे अच्छे से बनाना सीख लेते हैं। आपको क्या करना है, पेपर कप के ऊपर थोड़ी सी क्रीम पहले स्मच करनी है ताकि एक बेस बन जाए। और बस नोज़ल के मोटे वाले एंड को अंदर की तरफ और पतला वाला एंड जहाँ पर आपने कलर लगाया है वो बाहर की तरफ रखना है और नीचे से पेपर कप को रोटेट करना है। तो देखिए बहुत ही प्यारा सा ये फ्लावर बन जाएगा। आप चाहें तो फ्रेंड्स मार्केट में जो फ्लावर नेल आता है वो भी यूज़ कर सकते हैं, बट आज हम पेपर कप की ही स्मार्ट ट्रिक यूज़ कर रहे हैं इसलिए मैं वही यूज़ कर रही हूँ। और इस तरीके से आप चार से पाँच फ्लावर बना करके इस cake के साइड्स में प्लेस कर लीजिएगा। अगर आपका cake बड़ा है तो आप ज़्यादा फ्लावर भी लगा सकते हैं। ये देखिए बहुत ही ध्यान से आपको cake पे ये फ्लावर प्लेस करने होंगे फ्रेंड्स। अगर आप पेपर कप के ऊपर बेस अच्छा बनाएंगे तो आपको उठाने में दिक्कत नहीं आएगी। ये देखिए हल्का हल्का सा बस रोटेट करते जाना है।
और बस इसे अपने cake पर प्लेस करते जाना है। ये देखिए, वैसे तो फ्रेंड्स ये वाले फ्लावर कोई भी रोज़ पेटल बनाने वाले नोज़ल से बन जाएंगे, बट आर इलेवन से बड़े साइज़ के और अच्छे बनते हैं। और यहाँ पर देखिए डायरेक्ट भी अगर आप चाहें तो Flower cake पर बना सकते हैं, बस पहले थोड़ा सा एक बेस बना लीजिएगा। और अब फ्लावर हमारे बन गए हैं, बीच में वाइट पार्ट है तो इनके बीच में मैं थोड़ा सा येलोइश शेड इफेक्ट देने के लिए ये कलर स्प्रे कर रही हूँ, येलो वाला। आप अपनी चॉइस का कोई भी स्प्रे कर सकते हैं। और यहाँ पर बीच के पार्ट में फ्रेंड्स मेरे पास थोड़ी सी येलो और वाइट की मिक्सचर वाली क्रीम थी, तो मैंने पाइपिंग बैग में भर करके उसमें छोटा सा छेद कट किया है और बीच में मैं एक ऐसे ही नूडल वाला डिज़ाइन सा बना रही हूँ। बनाना तो फ्रेंड्स मैं कुछ और चाह रही थी बट वो ठीक से बन नहीं पाया, तो फिर मैंने इसे स्क्वायर शेप में रेडी कर लिया। बट आप चाहें तो यहाँ कोई बड़ा सा टॉपर प्लेस कर सकते हैं या किसी का नाम जिसके लिए cake बना रहे हो वो भी लिख सकते हैं। तो मेरा क्योंकि जो प्लान था वो बिगड़ गया, इसलिए मैंने यहाँ पर देखिए ये हैप्पी बर्थडे का एक स्टिकर लगा दिया है। फ्रेंड्स ये मेरे साथ ही नहीं, कई बार सभी के साथ होता है कि हम बनाने कुछ चाह रहे हो लेकिन बन कुछ और जाता है, लेकिन फिर भी हमें उसे मैनेज करना पड़ता है। और अब यहाँ पर ग्रीन कलर की क्रीम से देखिए उल्टा we cut दे करके मैं ये पत्तियाँ बना रही हूँ। उल्टा we cut कैसे दिया जाता है वो फ्रेंड्स मैं अपने पिछले वीडियो में आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ। और यहाँ पर जो बीच में हमने डिज़ाइन बनाया था उसके भी साइड्स में छोटी-छोटी ये ग्रीन लीव्स बना देते हैं। तो देखिए कितना प्यारा सा कलर कॉम्बिनेशन भी हमारे cake पर बन गया है। और अब नीचे की तरफ भी बॉर्डर बनाने के लिए मैं सिंपली वाइट कलर की क्रीम ही यूज़ कर रही हूँ और बस आगे पीछे करते हुए बॉर्डर बना लेंगे। यहाँ पर आप चाहें तो star nozzle की मदद से भी बॉर्डर बना सकते हैं, बट मैं सिंपली पाइपिंग बैग में एक छोटा सा होल कट करके ही बॉर्डर बना रही हूँ। तो देखिए cake हमारा कितना प्यारा बन करके रेडी है फ्रेंड्स। ये स्ट्रॉबेरी फ्लेवर cake है और इसे मैंने फोर सेवेंटी फाइव रुपीज़ में सेल किया था। तो I hope आज की decoration, आज की हमारी स्पेशल ट्रिक और आज के ये ब्यूटीफुल से कलर कॉम्बिनेशन वाले फ्लावर आपको ज़रूर से ज़रूर पसंद आए होंगे और काफ़ी अलग भी लग रहे होंगे। तो देरी किस बात की, फटाफट से इस वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली, फ्रेंड्स और रिलेटिव्स के साथ इसे शेयर करना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और हाँ, चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी प्लीज़ SUBSCRIBE करके साइड में दिया गया बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा ताकि हर बार आपको मेरे वीडियोज़ की नोटिफिकेशन टाइमली मिलती रहे। तो आज के लिए गाइस बस इतना ही। हर बार की तरह फिर से कुछ नया सीखने के लिए हम फिर मिलेंगे। तब तक के लिए bye bye, take care and thanks for watching.